Hi everyone, welcome back to Shraddha gallery. चलिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनाते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और प्लीज़ फ्रेंड चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। हेलो एवरीवन, आज का ये जो dhokala है बहुत ही अलग तरह से बनाया है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है। वीडियो को पूरा देख लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो एक कटोरी नॉर्मल वाले चावल लेना है और उसी कटोरी से हम एक कटोरी उड़द की दाल लेंगे। अब दाल और चावल को बहुत ही बढ़िया तरीके से तीन बार अच्छे से वॉश कर लीजिए और फिर इसमें हम इतना पानी डाल देंगे कि दाल और चावल ना अच्छे से डूब जाएँगे। देखिए, इसको कवर कर दीजिए और ओवरनाइट के लिए हम भिगा कर रख देंगे। देखिए, अब दूसरा दिन है। दाल और चावल ना बहुत अच्छी तरह से भीग गए हैं, तो हमको ये सारा पानी हटा देना है और दाल और चावल को हम अभी ग्राइंड करेंगे। तो आपको बस थोड़ा थोड़ा ही इसमें पानी ऐड कर कर ये पीस लेना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा यानी पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा ही वाटर ऐड कर कर देखिए इस तरह से मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट स्मूथ ये बैटर बनकर रेडी है। देखिए, इसी कंसिस्टेंसी में हमको ये बैटर चाहिए, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। चलिए अभी इसको एक बॉल में निकाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को ढक कर कम से कम एक से दो घंटा रेस्ट के लिए रख देंगे। तब तक चलिए बाकी की तैयारी करते हैं। कुछ सब्जियां हैं मेरे पास में, जैसे आलू, गाजर, मुड़ा है, दो से तीन हरी मिर्ची, आप पत्ता गोभी भी ले सकते हैं। गाजर, मुड़ा और जो पोटैटो है तो उसका ना हम ऊपर का छिलका पहले हटाएंगे और उसके बाद में ही बारीक बारीक यानी सबको हम यहाँ पर अच्छे से काट लेंगे। अब एक पैन में एक चम्मच ऑयल है, आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और आधा ही चम्मच हम राई डाल देंगे। दो प्याज है, इसको भी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अच्छे से इनको अभी हम पकाएंगे, यानी जितनी सब्जियां हैं यहाँ पर अच्छे से हमको पकाना है। थोड़े से मटर है मेरे पास, ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। और दो से तीन लहसुन है और थोड़ा सा अदरक है, उसको ना ऐसा थोड़ा क्रश कर कर डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये जो सारी सब्जियां है इसमें मैंने डाल दिया है और थोड़ा सा हम अभी नमक ऐड कर देंगे। अब हम सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर कर कम से कम दो से तीन मिनट अच्छे से पकाएंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है और कवर कर कर पकाएंगे, अच्छे से पकते हैं। तो देखिए इस तरह से सब्जियों को मैंने रेडी कर लिया है।
अब हम बैटर को चेक कर लेते हैं। तीन घंटे में ये जो बैटर है अच्छी तरह से सेट हो गया है और थोड़ा फूल कर ज़्यादा भी बैटर दिखने लगता है। अब हमने जो सब्जियाँ पकाए हैं वो इसमें ऐड कर दीजिए। आप ना यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं। हरा धनिया हम ज़्यादा डालेंगे, बहुत अच्छा स्वाद आता है फ्रेंड्स। तो बस अभी सारी sabjio को, जो बैटर को बहुत ही अच्छी तरह से आधा मिनट के लिए हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर लिया है एक केक टिन, तो इसको ना पहले ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और जो हमने बैटर रेडी किए हैं वो इसमें हम डाल देंगे। देखिए इस तरह से सब कुछ रेडी हो गया है। थोड़ा सा टैप कर दीजिए और हरा धनिया है ना इसके ऊपर ऐसा स्प्रिंकल कर दीजिए, दिखने में अच्छा दिखता है हमारा फिर dhokala. अब देखिए मैं इस तरह से कढ़ाई में पकाऊंगी ढोकले को, तो पानी को अच्छे से गर्म होने के बाद में मैं ये डायरेक्ट जो ये केक टिन है इसमें डाल दिया है। आप स्टैंड के ऊपर भी ऐसा रख सकते हैं, पर मेरी कढ़ाई में ये सेट हो गया है इसलिए मैंने डायरेक्ट डाल दिया है। पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं। तो देखिए मैंने बीस मिनट बाद ही चेक कर लिया है, हमारा dhokala अच्छी तरह से पक गया है। तो जैसे नॉर्मल चने की दाल और चावल के ढोकले को जिस तरह से तड़का देते हैं सेम वैसा ही तड़का दे दीजिए। मैंने बहुत अच्छी तरह से तड़का रेडी कर लिया है। कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। अब ये जो सारा तड़का है हम इस ढोकले के ऊपर डाल देंगे। तो बस ये हमारा बहुत ही बढ़िया सुपर सॉफ्ट dhokla बनकर रेडी हुआ है। जो सब्जियां हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं उसका एक अलग ही स्वाद इस ढोकले में आया है। ज़रूर से ट्राई करिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, हेल्दी भी है, बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसको दे सकते हैं। नॉर्मल dhokala तो हम हमेशा ही बनाते हैं, एक बार मेरे कहने पर इस तरह से sabjio से भरपूर ये dhokala बनाकर देखिए, सबको पसंद आएगा। तो आज की रेसिपी आप सबको अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.